सीरियल पुन्या शलोग एहले भाई के आज के एप्सवर्ड में दिखायता है मालर्हाव अहिल्या की तरफ बंदूक ताण के खड़ा हो जाता है और तभी तुकर जि मालर्हाव से बोलते हैं कि मालर्हाव ये तुम क्या करे हो लेकिन तबी मालरा हसने लगता है और बोलता है कि क्या हुआ। आप डर गए। आप सब को क्या लगा कि हम यह बंदूग आई सेध पर चलाएंगे। नई नई ऐसा कुछ भी नही है हम तो मज़ाग कर रहे थे। क्या हुआ आप डर गया अई सेध? ऐसा कुछ नही है चिंता म सब्सक्राइबुणे कि कि से ऊपने प्राइनों जाना कि जआएयो तो मालर्या बोलता है कि अपने जानते हैं लेकिन हम बसमजाग कर रहे थे आप आप हमें माफ harsh कर देजिए हैं अच्छीया ना और आंध्य वहां पर देखि χर्त वो जितने भी उपहार है ना, वो मुझे फिरंगी अफसर ने दिये हैं, वो भी तोफे के तोर पर, और हाँ एक चीज़ तो हम आपको दिखाने ही बूल गए, और तभी मालरा अपनी पगड़ी उतार कर नीचे रख जाता है, और अंग्रेज की दी हुई टोपी पहन लेता है और बोलता है कि आई साहब अब देखिये, अब बताईए कि हम कैसे लग रहे हैं, आई साहब हम सच कह रहे हैं कि जू साहब बहुत अच्छे हैं, और बहुत प्यारे भी, आप सब लोग सुनिये, वो चाते हैं कि मालवा की तरक्की हो, और आई उनके पास ऐसे बहुत सारे के लिए त्यार हैं, और वो भी बिल्कुल कमदामों पर, तो अंग्रेज बोलता है कि शाबाश बहुत बढ़िया, और तभी अंग्रेज उनकी टोक्रियों में से फल देखने लगता है, और तभी अंग्रेज का दोस्त अंग्रेज से बोलता है कि क्या काम आएगे ये लोग तो अंग्रेज बोलता है कि वही जो कोई नहीं कर पाएगा, जूता सिर्फ पैनने के लिए नहीं होता, कुछ चलने के भी काम आता है, और कोन आएगा जूते के नीचे, ये बुखे नंगे लोग, आज हम इनकी ये चीज खरीदेंगे, और दीरे दीरे गरके इनको पैरों क नीचे रोंदेगे, इसे कहते है रोटन चीज से अपना रूट बनाना, और इसके बाद खायता मालरा और अहिल्या से बोलता है कि क्या हुआई, आपको अच्छा नहीं लगा, बताइए नहीं हम कैसे लग रहे हैं इस वेश भूशा में, आप सब लग सोचिए, ये आदनिक बंदूग देखकर आप सबका ये हाल है, तो जब दुश्मन इसे देखेगा तो उसका क्या हाल होगा, खून और प्रसीना दोनों एक रंग का हो जाएगा, क्यों आई सही कह रहे हैं न हम, और तब ये मालरा अहिल्या को बंदूग देता है, लेकिन अहिल्या उस बंदूग और तब ये मालरा की पगड़ी उठाती है, और बोलते है कि तुम उस फरंगी के साथ दोस्ती करके आयो, जिसकी टोपी ने एक पल में राजकुमार के ताज की जगा ले ली, और तुम कहरे हो कि ये केवल मजाक है, तो मालरा बोलते है कि हाई बस ये एक मजाक था, लेकिन इतना बावू कौने की क्या जरूरत है, आप हमें एक बात बताईए कि ये जो टोपी है, ये भी तो वही काम कर रही है ना जो हमारा ताज करता है, और देखिए कितनी हलकी है, तो मालरा बोलते है कि इस विशे के गंबेरता को तुम्हें समझना होगा, इस वक्त इस टोपी आज की इस फिरंगी टोपी से तुलना करना, मतलब अपने पूरवज्यों की द्रोहर का मजाक उडाना है, और ये करने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं है, आज उस फिरंगी ने तुम्हें ये वस्तु में बेट की है, तो वो कल को तुमसे जरूर और कुश चाहेगा, क्य इस फिरंगी ना तुम्हें एक दिन अपने लक्षे से बटक जाओगे, तो मालरा बोलता है क्या ही हमें समझ मी नहीं आ रहा, कि आप हमारी बात समझ क्यों नहीं रही है, हम जो कह रहे हैं वो आदुनी करना है, और आप जो कह रहे हैं वो संसकारों की बात है, आई सेब उन मुझे, और इसके बाद दिखायाता है वो अंग्रेज, फॉलो में से सभी गले फल अलग कर देता है, तो अंग्रेज का दोस्त बोलता है कि आप क्या कर रहे हो, तो अंग्रेज बोलता है कि सेपरेशन, पहले पेचानो और फिर बाटो, देखो ये एक अच्छे फल है, होलक फैमिली जैसे, और दूसरा सड़ा हुआ फ्रूट, जो ये बार बैठे गंदे गरीब लोगों जैसे हैं, और इसके बाद दिखायाता है, अहिल्या मालरा को उसकी पगड़ी पहनाती है, और बोलता है कि देखो मालरा मैं तुमारी आई हूँ, अगर मैं तुमें कुछ समझ तो मालरा बोलता है कि आप कबसे लोगों की सुनिष नई बातों पर विश्वाष करने लगी, आप ही हमें बच्पन में बताती थी ना, कि लोगों से मिलो, उनसे बात करो, और फिर अपनी मन में विचार दारा बनाओ, तो अब क्या हुआ, तो अहिल्या बोलता है कि मैंने कोई गल्द फैमी नहीं है ना, हम खुद यूसाइब से मिलकर आए हैं, आप एक बर उनसे मिलती तो आपको वदा चलता है कि यूसाइब कैसे है, और उनका सवाव कैसे है, और आप सब लोग सुन लिजिए, कि दोस्ती खात उन्होंने आगे बढ़ाया था हमने नहीं, और ये निर्ने उन्होंने पूरा हम पर छोड़ दिया था कि हमें दोस्ती करनी है या नहीं, लेकिन उस विश्यापर दो कदम आगे चलकर हमने निर्ने लिया, कि हम दोस्ती करेंगे, और ये बात कहने में हमें जरा सभी संकोश नहीं हैं, लेकिन आई हमें लगा था कि आप पकड़ने की कोशिश में जल जाओगे और वही हुआ था मैं तुम्हें रोकती इससे पहले तुम्हारी खिलखलाहट चीक में बदल चुकी थी और जिकीन माना उस दिन मैं तुमसे ज्यादा रोई थी तो मालरा बोलता है क्या ही अब आप बातों को दूसरी दिशा में लेकर दाए हैं आई उनका साथ हमारी ताकत बन सकता है आई एक बार आप उनसे मिले तो सही तो उहले बोलते एक मालरा तुम फिर से अंगारों को पकड़ने की बात कर रहे हो जैर का सौध पता करने की तुम्हें क्या जरूरत है यह जित शोड़ो मालरा तो मालरा बोलते क्या है एक बार उनसे मिली है तो सही हमारी खातर मिली एक बार इसके बाद इखायता है अंग्रेज वो सभी गले साड़े फल उन लोगों में पार देता है और अपने दोस्त से बोलता है कि देखो इन लोगों को इनो सैट लेकिन हम इने बेवकुक कहते हैं और यह हमारे काम आएंगे, यह हमसे वपार करने के लिए आएंगे, लेकिन हम इनका गरबार सब चीन लेंगे, और इसके बाद इखायता मालराओ, अहिल्या से बोलता है, कि कोई भी हमारे फैंसले को एक मोका देने को त्यार नहीं है, बस हम तो नामदारी राजकुमार हैं, और